हेलो स्टूडेंट्स, आज हम बात कर रहे हैं CHEMISTRY सब्जेक्ट के एक और इंटरेस्टिंग चैप्टर के बारे में। और चैप्टर का हेडिंग है, जैसा कि आप बोर्ड पे देख सकते हैं, चैप्टर का हेडिंग है CHEMICAL REACTION AND EQUATION। इस चैप्टर में हम बात करने वाले हैं कि जो भी केमिकल एक्शन होता है उसे कैसे रिप्रेजेंट किया जाता है, उस रिप्रेजेंटेशन को और कैसे इंफॉर्मेटिव बनाया जा सकता है। क्लियर? अगर मैं आपसे बात करूं सब्जेक्ट CHEMISTRY के बारे में, CHEMISTRY क्या है, क्या है CHEMISTRY, सब्जेक्ट में पढ़ते क्या है हम लोग? CHEMISTRY साइंस का एक ऐसा सब्जेक्ट है, एक ऐसी ब्रांच है साइंस की जिसमें हम किसी भी मैटर की प्रॉपर्टी और कंपोजिशन के बारे में पढ़ते हैं और उस मैटर के अंदर होने वाले वेरियस इंटरेक्शन के बारे में भी हम जानकारी लेते हैं। Chemistry is a branch of science in which we study about the composition and property of a matter and the various interaction through which a matter undergoes. Clear? Okay. अगर मैं चैप-, अगर, अगर मैं आपसे चैप्टर के बारे में बात करूं, हम इस चैप्टर को दो पार्ट में डिवाइड करके पढ़ने वाले हैं। एक हमारा है केमिकल इक्वेशन और एक हम बात करेंगे CHEMICAL REACTION के बारे में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा टॉपिक। हमारी सबसे पहले हम बात कर रहे हैं what is chemical equation. What is chemical equation? Chemical equation क्या होती है? So chemical equation, it is a representation, it is a representation of a chemical action और चेंज। ये हमारे पास में केमिकल एक्शन और केमिकल चेंज को रिप्रेजेंट करने का एक तरीका है। क्या है? Chemical equation. चलो, अगर मैं आपसे बात करूं एक केमिकल चेंज के बारे में, केमिकल चेंज का एग्जांपल हमने क्या ले लिया, हम ले रहे हैं nitrogen and hydrogen react together, react together to form ammonia. Nitrogen और हाइड्रोजन आपस में मिलकर के अमोनिया की फॉर्मेशन कर रहे हैं। ये हमारे पास एक केमिकल चेंज है। It is a chemical action. Student, क्या इस केमिकल चेंज के बारे में जानकारी आ-, जो आपको मिल रही है, क्या वो कंप्लीट जानकारी है? आप लोग देख पा रहे हो ये केमिकल चेंज है, बिल्कुल है। क्या आप इस चेंज में होने वाले जो भी सब्सटेंसेस इन्वॉल्व हैं, बन रहे हैं, नेसेसरी कंडीशन है, सारी जानकारी आप लोग ले पा रहे हो? नहीं ले पा रहे। कैसे? क्या मैं इस रिप्रेजेंटेशन को ऐसे भी लिख सकता हूं कि nitrogen nitrogen react with hydrogen that will give you ammonia. Is this clear? क्या मैं इस रिप्रेजेंटेशन को ऐसे भी कर सकता हूं? क्योंकि जब भी कभी आपको इक्वेशन बतानी होगी, आप इस तरह से तो बताओगे नहीं। अगर आप इस तरह से रिप्रेजेंट करते हो तो हम काफी कम वर्ड्स में अपनी इंफॉर्मेशन डिलीवर कर सकते हैं। लेकिन क्या ये भी हमारे पास में एक कंप्लीट इंफॉर्मेशन में प्रोवाइड कर रहा है? नहीं कर रहा है। कैसे नहीं कर रहा है? हमें नाइट्रोजन तो पता है, नाइट्रोजन एटम होगा या मॉलिक्यूल ये नहीं पता। अगर नाइट्रोजन मॉलिक्यूल है तो मॉलिक्यूल के अंदर एटम कितने हैं ये हमें नहीं पता। हाइड्रोजन एटम है या मॉलिक्यूल नहीं पता। हाइड्रोजन के मॉलिक्यूल में एटम कितने होंगे इस कंडीशन में वो भी हम जानकारी नहीं रखते। प्लस यहां पर हमें अमोनिया का केमिकल फॉर्मूला भी पता नहीं लग रहा है। लग रहा है क्या पता? मुझे बताओ। जो रिप्रेजेंटेशन मैंने यहाँ लिखा है केमिकल इक्वेशन का, केमिकल चेंज को रिप्रेजेंट जो किया है, क्या आप बता सकते हो कि अमोनिया का केमिकल फॉर्मूला क्या है? नहीं बता सकते। तो इस इन, इस रिप्रेजेंटेशन को देखो, ये रिप्रेजेंटेशन है, ये रिप्रेजेंटेशन हम ह्यूमन ने खुद के कन्वीनियंस के लिए बनाया है ताकि कम शब्दों में हम ज्यादा से ज्यादा जानकारी डिलीवर कर सके इन सब्जेक्ट CHEMISTRY। तो स्टूडेंट, हम कोई भी लूप होल नहीं रखना चाहते। हम क्या कर रहे हैं यहाँ पर, इसको इंफॉर्मेटिव बनाने के लिए हम इस तरह से भी लिख सकते हैं, N2 plus H2 that will give you NH3। Student, ये देख करके आपको पता चल गया कि नाइट्रोजन का केमिकल फॉर्मूला N2 है, हाइड्रोजन का केमिकल फॉर्मूला H2 है और अमोनिया का केमिकल फॉर-, केमिकल फॉर्मूला NH3 हो जाएगा। Is this clear? ये एक केमिकल चेंज था, ये हमने उसका रिप्रेजेंटेशन किया इक्वेशन की फॉर्म में। उस इक्वेशन को और इंफॉर्मेटिव बनाने के लिए मैंने सबका केमिकल फॉर्मूला भी यहाँ पर लिख दिया है। Is this clear? तो स्टूडेंट, ये जो मेरे पास में नेम के फॉर्मेट में हम किसी इक्वेशन को रिप्रेजेंट करते हैं, इसे हम लोग कह देते हैं वर्ड इक्वेशन। इसे हम लोग क्या कह देते हैं? वर्ड इक्वेशन कह देते हैं। जब कभी भी किसी केमिकल चेंज को रिप्रेजेंट करने के लिए आप उसमें इन्वॉल्व सभी सब्सटेंसेस को उनके नाम से रिप्रेजेंट कर रहे हो, इसे कहा जाता है वर्ड इक्वेशन। और जब कभी भी आप किसी केमिकल चेंज को रिप्रेजेंट करने के लिए उसमें इन्वॉल्व सभी सब्सटेंसेस का केमिकल फॉर्मूला रिप्रेजेंट करते हो, इसे कह दिया जाता है सिंबल इक्वेशन।
इसे क्या कह दिया जाता है? सिंबल इक्वेशन कह दिया जाता है। Is this clear? ये समझ में आ गई बात आप लोगों को? अब देखो, तो हमने देखा कि इक्वेश-, केमिकल इक्वेशन क्या है। एग्जाम्पल से हमने दो तरह की केमिकल इक्वेशन देखी, वर्ड इक्वेशन और सिंबल इक्वेशन। लेकिन स्टूडेंट मुझे एक बात बताओ, इस रिप्रेजेंटेशन से आपको और क्या-क्या जानकारी मिल रही है, क्या इंफॉर्मेशन आप गेन कर पा रहे हो? पहली इंफॉर्मेशन, नाइट्रोजन एक सब्सटेंस है जो चेंज में इन्वॉल्व है और उसका केमिकल फार्मूला N2 है, ठीक। हाइड्रोजन एक सब्सटेंस है जो सब रिएक्शन में इन्वॉल्व है और उसका केमिकल फार्मूला H2 है। अमोनिया एक सब्सटेंस जो केमिकल चेंज में इन्वॉल्व है, ये as a result of change बन रहा है, इसका केमिकल फार्मूला NH3 हो जाएगा। अगर इस रिप्रेजेंटेशन से मैं और भी ज़्यादा जानकारी निकालना चाहूं तो मुझे ये पता चलेगा कि नाइट्रोजन के एक मॉलिक्यूल में दो एटम हैं, N2 है ना, नाइट्रोजन के एक एटम में दो मॉलिक्यूल, नाइट्रोजन के एक मॉलिक्यूल में दो एटम है नाइट्रोजन के, हाइड्रोजन के एक मॉलिक्यूल में दो एटम है हाइड्रोजन के, और अमोनिया के एक मॉलिक्यूल में टोटल चार एटम है, ठीक। एक है नाइट्रोजन का और तीन हो जाएँगे हाइड्रोजन के। समझ में आ रही है स्टूडेंट? ये रिप्रेजेंटेशन आप लोगों को समझ में आ गया सभी को? ठीक है, अगर ये रिप्रेजेंटेशन आपको समझ में आ गया है तो मैं आपसे ये पूछ रहा हूँ कि क्या हम इस रिप्रेजेंटेशन को और भी इंफॉर्मेटिव बना सकते हैं। चलो, इस इंफॉर्मेशन को एनहांस करने से पहले हम इस रिएक्शन, हम ये बात कर रहे हैं कि हाइड्रोजन और नाइट्रोजन इस रिएक्शन में वर्क कर रहे हैं एज अ रिएक्टेंट, और अमोनिया जो है ये हमारे पास एज अ प्रोडक्ट काम कर रहा है, ये हमारे पास एज अ प्रोडक्ट काम कर रहा है, ठीक। काम क्या कर रहा है, मतलब बन रहा है। ओके, सो अगर मैं बात करूँ आपसे रिएक्टेंट के बारे में, what is mean by reactant, तो हम डेफिनेशन लिख सकते हैं substances that take part, substances that take part in a chemical change. जिस जो भी सब्सटेंस रिएक्शन में पार्ट ले रहे हैं, केमिकल चेंज में पार्ट ले रहे हैं, या जिनमें केमिकल चेंज होता है, उन्हें रिएक्टेंट कहा जाता है। और अगर मैं आपसे बात करूँ प्रोडक्ट के बारे में, what is mean by product, तो प्रोडक्ट के बारे में हम लिख सकते हैं they are the substances that, substances that are produced Substances that are obtained as a result of change, result of chemical change. ठीक है, केमिकल चेंज के रिजल्टेंट जो सब्सटेंस हमें मिलते हैं उन्हें कहा जाता है प्रोडक्ट। क्लियर? अब स्टूडेंट एक बात ध्यान रखना, रिएक्टेंट को और प्रोडक्ट को एक दूसरे से सेपरेट किया जाता है एक एरो से, और एरो की डायरेक्शन हमेशा रिएक्टेंट से प्रोडक्ट की तरफ ही होगी। क्लियर? इस केमिकल चेंज में नाइट्रोजन और हाइड्रोजन केमिकल चेंज में पार्ट ले रहे हैं, इसलिए रिएक्टेंट है। अमोनिया चेंज के रिजल्ट आपको मिल रहा है, इसीलिए हम इसे प्रोडक्ट कह रहे हैं। हमें पता चल गया रिप्रेजेंटेशन से नाइट्रोजन के एक मॉलिक्यूल में दो नाइट्रोजन के एटम हैं, हाइड्रोजन के एक मॉलिक्यूल में दो हाइड्रोजन के एटम हैं, अमोनिया के एक मॉलिक्यूल में टोटल चार एटम हैं, एक नाइट्रोजन का तीन हाइड्रोजन की। क्लियर? ये हमने इंफॉर्मेशन और एनहांस कर दी इस रिप्रेजेंटेशन में। रिएक्टेंट पता लग गया, प्रोडक्ट पता लग गया। रिप्रेजेंटेशन में रिएक्टेंट और प्रोडक्ट को एक एरो से सेपरेट करते हैं। एरो की डायरेक्शन हमेशा रिएक्टेंट से प्रोडक्ट की साइड ही रहेगी। Is this clear? ये बात समझ में आ गई सभी को? क्लियर है। चलो अब मुझे एक बात बता दो, इस रिप्रेजेंटेशन से आपको क्या-क्या जानकारी नहीं मिल रही है? आप मुझे एक बात बताओ, इस रिप्रेजेंटेशन से जो मैंने रिप्रेजेंटेशन किया है इससे आपको क्या-क्या जानकारी नहीं मिल रही है? पहली जानकारी, आपको नाइट्रोजन, हाइड्रोजन और अमोनिया की फिजिकल स्टेट नहीं पता। नहीं पता ना? आपको क्या पता है? इस रिप्रेजेंटेशन को देख करके अगर मैं किसी अननोन पर्सन को बताऊं तो हमें पता नहीं चलता कि सब्सटेंसेस की फिजिकल स्टेट क्या है। तो स्टूडेंट हम क्या करते हैं, अगर आपको फिजिकल स्टेट पता लगानी है सब्सटेंस की तो आप यूज करो सबस्क्रिप्ट को। सबस्क्रिप्ट जैसे कि अगर स्मॉल जी सबस्क्रिप्ट है तो सब्सटेंस गैस है, स्मॉल एल सबस्क्रिप्ट है तो इस सब्सटेंस हमारा लिक्विड है, और स्मॉल एस सबस्क्रिप्ट है तो सब्सटेंस हमारा सॉलिड है। और अगर ए क्यू से रिप्रेजेंट करोगे तो इसका मतलब ये है कि हमने सब्सटेंस का एक्वस सॉल्यूशन बना दिया है। क्लियर? तो इस रिप्रेजेंटेशन की अगर मैं बात करता हूं, N2 के सबस्क्रिप्ट में हम लिख रहे हैं G, मतलब नाइट्रोजन एक गैसियस सब्सटेंस है, हाइड्रोजन भी एक गैसियस सब्सटेंस है, और इस चेंज के रिजल्टेंट बनने वाला अमोनिया जो है वो भी गैसियस फिजिकल स्टेट में ही है। बात समझ में आ गई आप लोगों को? सबको क्लियर है? चलिए और बता दीजिए क्या इंफॉर्मेशन आपको इस रिप्रेजेंटेशन से नहीं मिल रही है?
स्टूडेंट, इस रिप्रेजेंटेशन से आपको इस रिएक्-, ये रिएक्शन एंडोथर्मिक है या एक्सोथर्मिक है इसकी जानकारी भी नहीं मिल रही है। तो इसके लिए हम लोग क्या करते हैं स्टूडेंट, हमेशा ध्यान रखना, एंडोथर्मिक रिएक्शन क्या होती है, जिन CHEMICAL REACTION के रिजल्टेंट सराउंडिंग का टेम्परेचर डाउन हो जाता है, या यूँ कहो जो CHEMICAL REACTION अप-, जो CHEMICAL REACTION सराउंडिंग से टेम्परेचर एब्जॉर्ब कर लेती है, हीट एब्जॉर्ब कर लेती है, उन्हें एंडोथर्मिक कहा जाता है। और जिन CHEMICAL REACTION के रिजल्टेंट हीट इवॉल्व होती है एटमॉस्फेयर में, सराउंडिंग का टेम्परेचर बढ़ जाएगा, उन्हें एक्सोथर्मिक रिएक्शन कहा जाता है। ओके, सो एक बात ध्यान रखिएगा, ये रिएक्शन एंडो है या एक्सो, इसे रिप्रेजेंट करने के लिए हम क्या करेंगे, प्लस हीट कर देंगे। स्टूडेंट, अगर प्रोडक्ट में प्लस हीट कर रहे हो तो ये मेरे पास में एक एक्सोथर्मिक रिएक्शन है, और अगर मैं प्लस हीट रिएक्टेंट में करता हूँ तो ये मेरे पास एंडोथर्मिक रिएक्शन है। क्लियर है? आपको क्या करना है, प्लस हीट करना है। प्लस हीट प्रोडक्ट में है तो एक्सोथर्मिक है, प्लस हीट रिएक्टेंट में है तो एंडोथर्मिक रिएक्शन है। क्लियर? ओके। इस रिप्रेजेंटेशन को और इंफॉर्मेटिव बनाने के लिए हम क्या कर सकते हैं स्टूडेंट, हमें इस रिएक्शन को देख करके फेवरेबल कंडीशन क्या है रिएक्शन की वो पता नहीं चल रहा, हमें इस रिएक्शन का कैटलिस्ट पता नहीं लग रहा, किस टेम्परेचर पे ये कंप्लीट होगी वो नहीं, नहीं पता, किस प्रेशर पे ये कंप्लीट होगी वो हमें नहीं पता। तो हम उस इंफॉर्मेशन को इस एरो के ऊपर ही यहाँ पर मेंशन कर देते हैं। कैसे? थोड़ा सा मुझे इसको और मॉडिफाई करना होगा। ये मेरे पास बना रहा है अमोनिया प्लस हीट, ठीक है। तो इस रिएक्शन के लिए आयरन एज अ कैटलिस्ट है, मॉलिब्डेनम एज अ प्रमोटर है। यहाँ पर मुझे 150 से लेकर के 200 डिग्री सेल्सियस तक का टेम्परेचर चाहिए। ये necessary, sorry okay let me correct myself, हमें 150 से लेकर के 200 बार का प्रेशर चाहिएगा और 450 डिग्री सेल्सियस से लेकर के 500 डिग्री सेल्सियस तक का टेम्परेचर चाहिए। स्टूडेंट करेक्ट कीजिएगा, 150 टू 200 बार का प्रेशर है, ओके, 450 टू 500 डिग्री सेल्सियस का टेम्परेचर है। तो स्टूडेंट ये हमने पूरी इंफॉर्मेशन इस इक्वेशन के अंदर इंक्लूड कर दी है। क्या? Nitrogen hydrogen react to give ammonia, ये इतना सा केमिकल चेंज नहीं है। इस रिप्रेजेंटेशन से हमें और भी काफी सारी जानकारियाँ मिल रही है। समझ में आई नहीं आई बात?
क्लियर? फिजिकल स्टेट पता चल गया, मॉलिक्यूल के अंदर नंबर ऑफ एटम कितने हैं वो पता लग गए, फेवरेबल कंडीशन क्या है रिएक्शन की वो हमें पता लग गया। तो मल्टीपल इंफॉर्मेशन, देखो रिप्रेजेंटेशन हमने बनाया है, हम ह्यूमन ने खुद के कन्वीनियंस के लिए बनाया है, तो हम चाहते हैं ज़्यादा से ज़्यादा इंफॉर्मेशन कम से कम वर्ड्स में हम रिप्रेजेंट कर दें। तो ये हमारे पास आ जाती है chemical equation. Is this clear? ये समझ में आ गई बात आप लोगों को? सबको क्लियर है? आगे बढ़ें। चलिए, CHEMICAL EQUATION तो आप लोगों को समझ में आ गई। अब हम बात कर रहे हैं CHEMICAL REACTION के बारे में। CHEMICAL REACTION क्या होती है? CHEMICAL REACTION, CHEMICAL REACTION जो CHEMICAL EQUATION हम रिप्रेजेंट कर रहे हैं उसी को हम रिप्रेजेंट कर रहे हैं। तो चलिए नेक्स्ट जो हमारा टॉपिक है आज की क्लास का वो है characteristic of chemical reaction. Next हम जो टॉपिक पढ़ रहे हैं वो है characteristic, characteristic of chemical reaction. What is mean by chemical reaction और CHEMICAL REACTION की क्या-क्या कैरेक्टरिस्टिक हो सकती है, इसके बारे में हम इस आज की क्लास में बात कर रहे हैं। सबसे पहली केमिकल कैरेक्टरिस्टिक हमारे पास में है वो है इवोल्यूशन ऑफ गैस। कई बार CHEMICAL REACTION ऐसी होंगी, कई बार CHEMICAL REACTION ऐसी होंगी जिनके कंप्लीशन के बाद कोई ना कोई या तो प्रोडक्ट जो बनेगा वो ही गैस है या फिर कोई बाय प्रोडक्ट ऐसा होगा जो गैसियस फेज में अवेलेबल होगा। ठीक है, this is the first chemical characteristic of a chemical reaction. अगर मैं इसके एग्जाम्पल की बात करूं, आपने जिंक मेटल को रिएक्शन करा दिया सल्फ्यूरिक एसिड के साथ में, तो हमारे पास जिंक सल्फेट की फॉर्मेशन हो गई और हाइड्रोजन यहाँ से निकल गया है। क्लियर स्टूडेंट? जिंक सॉलिड है, एच टू एस ओ फोर का एक्वस सॉल्यूशन हम ले रहे हैं तो जिंक सल्फेट का भी एक्वस सॉल्यूशन ही बनेगा, लेकिन प्रोडक्ट में जो एच टू बन रहा है वो गैसियस फेज में है। अगर बनने वाला प्रोडक्ट गैसियस फेज में है देन डेफिनेटली वो कंटेनर से बाहर चला जाएगा। यही हमारे पास में होता है इवोल्यूशन ऑफ गैस। कई बार chemical reaction evolution of gas property show करते हैं और जब कभी भी गैस बाहर इवॉल्व हो रही है तो हम इसे रिप्रेजेंट करते हैं एक अपवर्ड एरो से। हम अपवर्ड डायरेक्शन में एक एरो रिप्रेजेंट से बताते हैं कि बनने वाली जो हाइट गैस है वो एटमॉस्फेयर में लिबरेट हो रही है।
Is this clear? समझ में आ गई बात आप लोगों को? एक और एग्जाम्पल हम लोग ले लेते हैं, जैसे कि हमारे पास में आयरन सल्फाइड है, हमारे पास आयरन सल्फाइड है और इसे मैंने रिएक्शन करवा दिया again H two S O four acid के साथ में। तो स्टूडेंट्स, हमारा जो प्रोडक्ट बनेगा वो आयरन का सल्फाइड तो बनेगा ही सही, लेकिन अब जो गैस निकलेगी वो डाई हाइड्रोजन सल्फाइड गैस निकलेगी। यहाँ पर आयरन सल्फाइड सॉलिड फॉर्म में है, H two S O four का एक्वस सॉल्यूशन है। यहाँ पर आयरन सल्फाइड भी आयरन सल्फेट अपना एक्वस सॉल्यूशन बनाएगा और जो डाई हाइड्रोजन सल्फाइड बन रही है ये गैसियस फेज में है और ये गैस भी एटमॉस्फेयर में इवॉल्व हो जाती है। Is this clear? तो ये है इवोल्यूशन ऑफ गैस। हम एक और केमिकल चेंज की बात कर लेते हैं, जैसे कि मैंने कैल्शियम कार्बोनेट को अगर हीट कर दिया है, स्टूडेंट मैंने कहा था नेसेसरी कंडीशन, यहाँ पर नेसेसरी कंडीशन नहीं है तो कुछ रिप्रेजेंट नहीं किया। ये जो एरो के ऊपर ट्रायंगल है ये इस बात का रिप्रेजेंटेशन है कि हीट इसके डिकम्पोजिशन के लिए नेसेसरी है। प्रोडक्ट हमारे पास बनेगा कैल्शियम ऑक्साइड और कार्बन डाइऑक्साइड गैस यहाँ से एटमॉस्फेयर में इवॉल्व हो जाएगी। ये सॉलिड है, कैल्शियम ऑक्साइड भी सॉलिड है, कार्बन डाइऑक्साइड हमारा गैसियस फेज में बन जाता है। एक और एग्जांपल से हम इस बात को समझते हैं, जैसे कि हमारे पास में पोटेशियम क्लोरेट अवेलेबल है, it is potassium chlorate. अगर मैं पोटेशियम क्लोरेट को हीट करता हूं तो ये पोटेशियम क्लोराइड बनाएगा और ऑक्सीजन गैस यहां से इवॉल्व हो जाती है। तो स्टूडेंट आप देख सकते हो जितने भी एग्जाम्पल मैंने यहाँ पर लिए हैं characteristic of evolution, sorry characteristic of chemical reaction, evolution of gas को समझाने के लिए, यहाँ पर कोई ना कोई प्रोडक्ट ऐसा जरूर है जो गैसियस फेज में है और एटमॉस्फेयर में लिबरेट हो जाएगा। Is this clear? ये बात समझ में आई सभी को? चलिए, तो ये था हमारे पास में first characteristic of a chemical reaction. Next हम लोग बात कर रहे हैं सेकंड कैरेक्टरिस्टिक की। सेकंड कैरेक्टरिस्टिक है हमारे पास में क्या है? It is, it is change in colour. It is change in colour. Students, कई बार केमिकल चेंजेस ऐसे होते हैं जिनके बनने के बाद रिएक्टेंट का कलर कुछ और होगा और प्रोडक्ट का कलर कुछ और होगा, ठीक है। तो चेंज इन कलर जो है ये भी हमारे पास एक कैरेक्टरिस्टिक है किसकी? CHEMICAL REACTION की। कैसे? देखो, अगर मैं बात करता हूं कॉपर कार्बोनेट के बारे में, अगर कॉपर कार्बोनेट को हीट किया जाए तो प्रोडक्ट बनता है कॉपर ऑक्साइड और कार्बन डाइऑक्साइड गैस यहाँ से एटमॉस्फेयर में निकल जाएगी। स्टूडेंट याद रखिएगा, कॉपर कार्बोनेट जो कि एक सॉलिड है, इसका कलर ग्रीन होगा, लेकिन जो कॉपर ऑक्साइड बनेगा इसका कलर ब्लैक होता है। Is this clear? तो जो प्रोडक्ट बन रहा है उसका कलर डिफरेंट है। अच्छा चलो, ये तो फिर भी लेबोरेटरी में किया जाने वाला एक्सपेरिमेंट है। हम डोमेस्टिक लाइफ में होने वाले, डोमेस्टिक लाइफ में किया जा सकने वाले एक्सपेरिमेंट की बात करते हैं। फॉर एग्जाम्पल, मेरे पास में, मेरे पास में क्रिस्टल्स हैं शुगर के, मेरे पास में क्रिस्टल्स हैं शुगर के। स्टूडेंट, अगर मैं शुगर के क्रिस्टल्स को हीट करता हूं तो क्या प्रोडक्ट बनेगा? फाइनल प्रोडक्ट क्या बनेगा? फाइनल प्रोडक्ट बनेगा, मेरे पास ब्लैक ऐश रह जाएगी और यहाँ से वाटर मॉलिक्यूल जो है, यहाँ से वाटर वेपर की फॉर्म में निकलता चला जाएगा। Is this clear? ये है मेरे पास में heating of sugar crystal, it is heating of sugar crystal. अब मुझे एक बात बताओ, शुगर क्रिस्टल का कलर क्या होता है? They are white in colour, sugar crystals are white in colour, but यहाँ पर जो कार्बन हमें मिलेगा ये ब्लैक ऐश या ब्लैक पाउडर की फॉर्म में हमें मिलता है। स्टूडेंट एक बात का ध्यान रखिएगा, जो भी दोनों एग्जाम्पल मैंने लिए हैं they are also an example of evolution of gas. ये गैस नहीं है लेकिन वेपर है, एटमॉस्फेयर में जरूर जाएगी, ठीक है। तो ये इवोल्यूशन ऑफ गैस का भी एग्जाम्पल है और ये चेंज इन कलर का भी एग्जाम्पल है। एक और एग्जाम्पल हम लोग ले लेते हैं, जैसे कि हमारे पास में लेड ऑक्साइड अवेलेबल है, लेड ऑक्साइड अवेलेबल है, इसको अगर हम हीट करेंगे तो ये कन्वर्ट हो जाएगा लेड मोनोऑक्साइड में और ऑक्सीजन गैस यहाँ से बाहर निकल जाएगी, ठीक है। स्टूडेंट अगर मैं इस रिएक्शन की बात करता हूं, अगर मैं, no, sorry, let me correct myself, now it's clear. तो अगर मैं इस रिएक्शन की बात करता हूं तो हमारे पास में जो ये जो, अ, लेड ऑक्साइड है इसका कलर होता है आपका रेड, बट यहाँ जो लेड मोनोऑक्साइड बनेगा it is yellow in colour, it is yellow in colour. एक और एग्जाम्पल हम लोग चेंज इन कलर का ले लेते हैं, जैसे कि मैं लेड नाइट्रेट को हीट करके डिकम्पोज कर रहा हूं, तो यहाँ पर प्रोडक्ट जो बनेगा हमारा लेड मोनोऑक्साइड तो बनेगा ही सही, नाइट्रोजन डाइऑक्साइड गैस भी बनेगी और ऑक्सीजन गैस भी यहाँ से इवॉल्व हो जाएगी। ठीक है, तो अगर मैं आपसे बात करूं यहाँ पर कलर चेंज कैसे हो रहा है, स्टूडेंट ध्यान रखिएगा, लेड नाइट्रेट मेरे पास वाइट कलर का एक पाउडर है, जबकि भी लेड मोनोऑक्साइड येलो कलर का प्रोडक्ट बनेगा। और अगर आपको याद हो, अगर आपको याद हो तो NO2 जो होता है ये एक गैसियस कंपाउंड है। स्टूडेंट ये एक गैसियस कंपाउंड है। कलर क्या है? कलर क्या है? इसका कलर हो जाता है brown. It is brown in colour. Oxygen colourless है, ऑक्सीजन कलर, कलरलेस है, बट ये गैस भी एटमॉस्फेयर में लिबरेट हो जाती है और ये भी एटमॉस्फेयर में लिबरेट हो रही है। स्टूडेंट यहाँ पर भी ऑक्सीजन एटमॉस्फेयर में लिबरेट हो जाती है। तो स्टूडेंट जितने भी एग्जाम्पल मैंने लिए हैं चेंज इन कलर में, they are also an example of evolution of gas. Is this clear? समझ में आ रही है बात आप लोगों को? तो स्टूडेंट आज की क्लास में हमने अभी तक दो कैरेक्टरिस्टिक पढ़ ली हैं CHEMICAL REACTION की। चलिए देखते हैं नेक्स्ट कैरेक्टरिस्टिक क्या होती है। I hope आप लोगों को समझ में आ रहा है कि हम लोग क्या कर रहे हैं। थर्ड हम लोग बात कर रहे हैं फॉर्मेशन ऑफ प्रेसिपिटेट। थर्ड जो कैरेक्टरिस्टिक कोई भी CHEMICAL REACTION शो कर सकती है वो है फॉर्मेशन ऑफ प्रेसिपिटेट। सबसे पहले हम बात करेंगे प्रेसिपिटेट की। प्रेसिपिटेट होता क्या है? प्रेसिपिटेट होता क्या है स्टूडेंट? एक बात ध्यान रखिएगा, जैसे कि मेरे पास में एक कंपाउंड है ए बी, ये वाटर सॉल्यूबल है तो मैंने इसका एक्वा सॉल्यूशन बना लिया, प्लस मेरे पास में दूसरा कोई कंपाउंड है एक्स वाई, मैंने इसका भी एक्वा सॉल्यूशन बना लिया क्योंकि ये भी वाटर सॉल्यूबल है। ठीक है, एक कंपाउंड लिया ए बी, एक्वा सॉल्यूशन बनाया क्योंकि वाटर सॉल्यूबल है, दूसरा कंपाउंड है एक्स वाई, वाटर सॉल्यूबल है तो एक्वा सॉल्यूशन हमने बना लिया। ठीक है, दोनों को मिक्स कर देने के बाद इनमें जब CHEMICAL REACTION होगी तो एक प्रोडक्ट बनेगा मेरे पास में ए वाई और दूसरा प्रोडक्ट बन जाएगा मेरे पास में एक्स बी, दूसरा प्रोडक्ट मेरे पास बन जाएगा एक्स बी। ठीक है, अब यहां पर क्या होता है स्टूडेंट, ये जरूरी नहीं है कि जो बनने वाला प्रोडक्ट हो वो भी वाटर सॉल्यूबल होगा। फॉर एग्जाम्पल ए वाई अगर वाटर सॉल्यूबल है तो इसका एक्वा सॉल्यूशन बन जाएगा, बट एक्स बी जो है ये वाटर सॉल्यूबल नहीं है, it is insoluble in water. अगर ये इनसॉल्यूबल इन वाटर है तो क्या ये एक्वा सॉल्यूशन बनाएगा? नहीं बनाएगा। तो क्या होगा, ये सेडिमेंट हो जाएगा और ये प्रेसिपिटेशन की फॉर्मेशन कर लेगा। अगर रिएक्शन के रिजल्ट कोई कंपाउंड बनता है वो जो कि इनसॉल्यूबल है वाटर में या सॉल्वेंट में, तो वो बॉटम में कलेक्ट हो जाता है। यही हमारे पास में होता है प्रेसिपिटेट। क्लियर? तो जो भी प्रेसिपिटेट बनता है हम उसे एक डाउनवर्ड एरो से रिप्रेजेंट करते हैं। किसी भी CHEMICAL REACTION में बनने वाला जो प्रेसिपिटेट है उसे एक डाउनवर्ड एरो से रिप्रेजेंट किया जाता है। एग्जाम्पल लेकर के देखें, जैसे कि मेरे पास सिल्वर नाइट्रेट अवेलेबल है, मेरे पास कंपाउंड है सिल्वर नाइट्रेट का। स्टूडेंट ये सॉलिड तो है लेकिन वाटर सॉल्यूबल है, तो इसका एक्वस सॉल्यूशन बन जाएगा, इसका एक्वस सॉल्यूशन बन जाएगा। नेक्स्ट जो सॉलिड मैंने लिया है वो है NaCl। Student आप सब जानते हो NaCl एक वाटर सॉल्यूबल सॉलिड है, इसका मतलब इसका भी एक्वस सॉल्यूशन बन जाएगा। दोनों ही सॉल्यूशन को मिलाने के बाद जो प्रोडक्ट बनेगा, एक बनता है सोडियम नाइट्रेट का और एक बनता है सिल्वर क्लोराइड का। समझ में आ रही है बात? ए बी एक्स वाई, ठीक है। तो अब मेरे पास में क्या बन गया, ए वाई, सॉरी ये बना है ए वाई और ये बन गया एक्स बी। फॉर एग्जाम्पल आप रिलेट कर सकते हो स्टूडेंट, सोडियम नाइट्रेट जो है ये वाटर सॉल्यूबल है तो इसका एक्वा सॉल्यूशन बन जाएगा, लेकिन सिल्वर क्लोराइड जो है it is insoluble in water, इसका प्रेसिपिटेट बन जाता है। और इसका प्रेसिपिटेट कौन से कलर का बनेगा, ये प्रेसिपिटेट बनता है वाइट कलर का, ये प्रेसिपिटेट बनता है वाइट कलर का, जिसे हम डाउनवर्ड एरो से रिप्रेजेंट कर देते हैं। बात समझ में आ रही है? तो स्टूडेंट ये है हमारे पास में फॉर्मेशन ऑफ प्रेसिपिटेट। क्लियर? क्या आप लोग कोई और एग्जाम्पल भी लेना चाहेंगे? बिल्कुल देखते हैं। मेरे पास में आयरन सल्फेट अवेलेबल है, आप सब जानते हो ये वाटर सॉल्यूबल है, इसका एक्वा सॉल्यूशन हम लोग बना सकते हैं। प्लस मैंने दूसरा जो सब्सटेंस ले लिया है वो ले लिया है सोडियम हाइड्रोक्साइड का। सोडियम हाइड्रोक्साइड भी वाटर सॉल्यूबल है, इसका एक्वा सॉल्यूशन बन जाएगा। दोनों ही सॉल्यूशन को आपस में रिएक्शन करवा दीजिए, आपके पास एक प्रोडक्ट बनता है सोडियम सल्फेट। सवाल यह है कि क्या सोडियम सल्फेट वाटर सॉल्यूबल है? बिल्कुल है। तो क्या इसका एक्वा सॉल्यूशन बन जाएगा? बिल्कुल बन जाएगा। लेकिन अब मेरे पास में जो दूसरा प्रोडक्ट रह गया है वो है आयरन हाइड्रोक्साइड।
वो है आयरन हाइड्रोक्साइड। स्टूडेंट मुझे एक बात बताइए, क्या आयरन हाइड्रोक्साइड वाटर सॉल्यूबल है? नहीं है। तो ये हमारे पास एक प्रेसिपिटेट की फॉर्मेशन कर लेगा, ये पीपीटी की फॉर्म में बॉटम में सेडिमेंट हो जाएगा, कलेक्ट हो जाएगा। क्लियर? एक और एग्जाम्पल हम लोग ले लें, एक और एग्जाम्पल हम लोग ले लेते हैं। जैसे कि हम बात कर रहे हैं सॉल्ट बेरियम क्लोराइड के बारे में, जिसे हम लोगों ने रिएक्शन करवा दिया है सोडियम सल्फेट के साथ। हमारे पास में सॉल्ट है बेरियम क्लोराइड, जिसे हमने रिएक्शन करा दिया सोडियम सल्फेट के साथ। स्टूडेंट प्रोडक्ट हमारे पास बन जाएगा सोडियम क्लोराइड, वाटर सॉल्यूबल है, लेकिन जो प्रोडक्ट बनेगा BaSO4 ये वाटर सॉल्यूबल नहीं है, तो ये पीपीटी की फॉर्म में बॉटम में कलेक्ट हो जाएगा। तो स्टूडेंट ये था हमारे पास में कुछ एग्जाम्पल CHEMICAL REACTION की थर्ड कैरेक्टरिस्टिक के बारे में, जो है formation of precipitate. Is this clear? Student मैं एक बात फिर क्लियर किए देता हूं कि जो भी प्रेसिपिटेट बनेगा it must always be a compound. अगर ये एलिमेंट है तो आप इसे प्रेसिपिटेशन नहीं कहोगे, ये हमेशा सिर्फ एक सेडिमेंटेशन रिएक्शन ही होगी। अगर मैं आपको एग्जाम्पल के थ्रू समझाऊं, जैसे कि मेरे पास में जिंक मेटल को कॉपर सल्फेट से रिएक्शन कर दिया तो हमारा जिंक सल्फेट बनेगा और कॉपर डिस्प्लेस हो जाएगी। अब स्टूडेंट एक बात बताओ, जिंक सॉलिड है, कॉपर सल्फेट का एक्वस सॉल्यूशन लिया, जिंक सल्फेट का एक्वस सॉल्यूशन बन जाएगा, कॉपर भी तो सॉलिड है, अब ये गैस तो है नहीं जो एटमॉस्फेयर में चली जाती, तो कॉपर का क्या होगा? कॉपर बॉटम में कलेक्ट हो जाएगा बिल्कुल, लेकिन क्या ये प्रेसिपिटेशन है? नहीं है, ये सिर्फ सेडिमेंटेशन है, ये सेडिमेंटेशन ऑफ कॉपर है। प्रेसिपिटेट होने के लिए जो सब्सटेंस कलेक्ट हो रहा है बॉटम में उसका कंपाउंड होना जरूरी है। Is this clear? समझ में आ गई बात सभी को? It is not formation of precipitate, ये सब फॉर्मेशन ऑफ प्रेसिपिटेट का एग्जाम्पल है। Is this clear? चलिए आगे बढ़ते हैं। हमारी नेक्स्ट कौन सी कैरेक्टरिस्टिक है जो हमें अब क्लास में पढ़नी है, वो है इवोल्यूशन ऑफ एनर्जी। फोर्थ जो कैरेक्टरिस्टिक हम पढ़ रहे हैं CHEMICAL REACTION की, वो है evolution of energy. Not evolution of energy, आप इसको बोलो चेंज इन एनर्जी। हम इसे लिख सकते हैं चेंज ऑफ एनर्जी। स्टूडेंट, मैं चेंज ऑफ एनर्जी क्यों बोल रहा हूं? क्योंकि चेंज ऑफ में हमारे, चेंज ऑफ एनर्जी में हमारे पास दो एग्जाम्पल होंगे। एक हो जाएगा हमारे पास में एंडोथर्मिक रिएक्शन का और दूसरा हमारे पास में आ जाएगा एक्सोथर्मिक रिएक्शन का। तो चेन एंडोथर्मिक रिएक्शन और दूसरा हो गया एक्सोथर्मिक रिएक्शन। स्टूडेंट, कुछ CHEMICAL REACTION ऐसी होती हैं जिनके कंप्लीशन के दौरान वो अपने सराउंडिंग से अपनी एटमॉस्फेयर से कुछ टेम्परेचर को एब्जॉर्ब कर लेती हैं, सराउंडिंग का टेम्परेचर डाउन हो जाता है, उन्हें कहा जाता है एंडोथर्मिक रिएक्शन। एग्जाम्पल, कार्बन को अगर मैं रिएक्शन करवाता हूं सल्फर के साथ में तो कार्बन डाइसल्फाइड की फॉर्मेशन हो जाएगी। स्टूडेंट, ये जो कार्बन डाइसल्फाइड की फॉर्मेशन का प्रोसेस है ये एक एंडोथर्मिक रिएक्शन है। क्यों है? क्योंकि इसके रिजल्टेंट सराउंडिंग में से हीट जो है वो एब्जॉर्ब हो जाती है, अल्टीमेटली टेम्परेचर डाउन हो जाएगा। स्टूडेंट, मैंने कहा था एंडोथर्मिक को या तो रिएक्टेंट में हीट ऐड करके रिप्रेजेंट कर सकते हो या आप प्रोडक्ट से हीट सब्ट्रैक्ट करके रिप्रेजेंट कर सकते हो। मैं या तो ऐसे लिख सकता हूं या फिर हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं। Is this clear? दोनों रिप्रेजेंटेशन एंडोथर्मिक रिएक्शन के ही हैं, दोनों रिप्रेजेंटेशन एंडोथर्मिक रिएक्शन के ही हैं। जिन रिएक्शन के कंप्लीशन के रिजल्टेंट आपके सराउंडिंग का टेम्परेचर डाउन हो जाएगा, रिएक्टेंट सराउंडिंग से हीट एब्जॉर्ब कर लेंगे, वही हमारे पास में एंडोथर्मिक रिएक्शन है। क्लियर? चलिए नेक्स्ट हम बात कर रहे हैं एक्सोथर्मिक रिएक्शन के बारे में। अगर रिएक्शन कंप्लीशन के दौरान आपके प्रोडक्ट के साथ साथ न्यूमरस अमाउंट में हीट भी निकल रही है तो ये हमारे पास एग्जांपल है किसका? एक्सोथर्मिक रिएक्शन का। ठीक है, जैसे कि हम बात कर रहे हैं magnesium burn with oxygen to give you magnesium oxide plus numerous amount में हीट भी निकल जाती है। क्लियर? तो ये हीट प्रोडक्ट के साथ रिप्रेजेंट करना का मतलब ये है कि ये एक्सोथर्मिक रिएक्शन है। या हम बात करें हमारे पास मीथेन गैस अवेलेबल है, ऑक्सीजन से रिएक्शन करके, ये कंबशन ऑफ फ्यूल की बात कर रहे हैं स्टूडेंट, तो कार्बन डाइऑक्साइड बनेगा, वाटर मॉलिक्यूल की फॉर्मेशन होगी और न्यूमरस अमाउंट में हीट भी निकल जाती है। यही वो हीट है जो हमारे व्हीकल रनिंग के लिए, फूड कुक करने के लिए, हमारी डेली लाइफ की नीड को फुलफिल करने के काम में आती है। क्लियर? तो ये दोनों एक्सोथर्मिक के एग्जाम्पल हो गए।
हमारी सराउंडिंग में बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जिनके लिए हमें एनर्जी चाहिए। स्टूडेंट, एक्सोथर्मिक रिएक्शन ही उस एनर-, ही उस एनर्जी का सोर्स है। फॉर एग्जाम्पल, आपको बॉडी फंक्शनिंग के लिए रेस्पिरेशन हम लोग करते हैं, खाना खाया, ब्रीथ इन किया, खाना डिकम्पोज होगा, फूड डिकम्पोज होगा, एनर्जी मिलेगी, तो वो भी हमारे पास एक एक्सोथर्मिक रिएक्शन ही है। आप फोटोसिंथेसिस कह सकते हो, फोटोसिंथेसिस भी एक एक्सोथर्मिक का एग्जाम्पल है हमारे पास, ठीक है। डाइजेशन ऑफ फूड भी एक्सोथर्मिक का एग्जाम्पल है। तो स्टूडेंट, काफ़ी सारे एग्जाम्पल एक्सोथर्मिक के हमारे पास इवन अवेलेबल हैं। जैसे कि हम बात कर रहे हैं बर्निंग ऑफ फ्यूल, जितनी भी बर्निंग ऑफ फ्यूल है वो सारे के सारे एक्सोथर्मिक रिएक्शन का ही एग्जाम्पल होते हैं, क्योंकि फ्यूल बर्निंग के रिजल्टेंट जो हीट और एनर्जी निकलेगी वही हमारे डेली नीड को फुलफिल करती हैं। क्लियर? समझ में आ गई बात आप लोगों को स्टूडेंट्स? लेकिन अगर मैं आपसे ये पूछूं कि कोई रिएक्शन एंडो है और कोई रिएक्शन एक्सो है, क्यों है, क्यों है? स्टूडेंट एक बात ध्यान रखना, जब कभी भी CHEMICAL REACTION होती है उस CHEMICAL REACTION में ब्रेकिंग ऑफ बॉन्ड भी होते हैं और मेकिंग ऑफ बॉन्ड भी होते हैं, ठीक। अगर कैसे, उसको भी एग्जाम्पल के थ्रू हम समझ लेते हैं। अगर हम बात करते हैं सेकंड एग्जाम्पल, इस एग्जाम्पल को मैं ले रहा हूं आपके पास, ये रहा कार्बन जिसके साथ चार हाइड्रोजन कनेक्टेड है और ये रहा ऑक्सीजन जिसके दो एटम आपस में इस तरह से कनेक्टेड है। अगर आप चाहते हो कि मेथेन CO2 में कन्वर्ट हो जाए और हाइड्रोजन वाटर में कन्वर्ट हो जाए यहाँ पर, तो आपको क्या करना है, रिएक्शन में बॉन्ड टूटेंगे भी सही और बॉन्ड बनेंगे भी सही। कैसे? सबसे पहले हमने कार्बन और हाइड्रोजन के बॉन्ड ब्रेक किए। स्टूडेंट ध्यान रखना, बॉन्ड टूटने के लिए आपको एनर्जी देनी पड़ती है, ठीक है। तो यहां पर मैंने इन चारों बॉन्ड को तोड़ने के लिए एक्स अमाउंट की एनर्जी दे दी। एक्स जूल भी, भी हो सकता है हमारे पास में, एक्स जूल के एग्जांपल मैंने एनर्जी दे दी। और ऑक्सीजन के दोनों एटम को आपस में ब्रेक करने के लिए भी मैंने वाई अमाउंट की एनर्जी दे दी है। कितने की? वाई अमाउंट की एनर्जी मैंने यहां पर दे दी है। अब स्टूडेंट, अब क्या होगा, ये ऑक्सीजन एटम हाइड्रोजन से जाकर के कंबाइन होगा तो वाटर मॉलिक्यूल की फॉर्मेशन होगी। स्टूडेंट ध्यान रखना, ध्यान रखिएगा आप लोग कि तोड़ने में अगर एनर्जी दी थी तो जब जुड़ेंगे तो एनर्जी वापस मिल जाएगी। मान लो एक वाटर मॉलिक्यूल के बनने में मुझे एक जूल की एनर्जी वापस मिल गई है वाटर मॉलिक्यूल के बनने में। इसी तरह से ये ऑक्सीजन कार्बन से भी तो लिंक करेगा, क्योंकि CO2 molecule की भी तो फॉर्मेशन होगी।
CO2 molecule की भी तो फॉर्मेशन होगी। तो CO2 बनने पर मुझे B joule की एनर्जी मिल गई है, ठीक। पूरे प्रोसेस में मैंने एनर्जी कितनी दी, x plus Y, मुझे वापस कितनी मिली गई, a plus B. हमेशा ध्यान रखिएगा student, if x plus Y is greater than A plus B तो प्रोडक्ट, तो रिएक्शन हो जाएगी हमारे पास एंडोथर्मिक रिएक्शन। अगर x plus Y is less than A plus B, क्योंकि ये एनर्जी वो थी जो मुझे मिल रही है, हमें वापस मिल रही है, x plus Y क्या है जो हमने दी है, ठीक है, तो ये क्या हो जाएगा, ये एक्सोथर्मिक रिएक्शन हो जाएगी। समझ में आ गई बात आप लोगों को? हमेशा ध्यान रखिएगा CHEMICAL REACTION में बॉन्ड टूटते हैं और बनते हैं, ठीक, तभी केमिकल चेंज अकर होता है। अच्छा, अगर आप लोगों को ये बात समझ में आ गई है तो अब हम बात कर रहे हैं हमारे CHEMICAL REACTION की फिफ्थ कैरेक्टरिस्टिक के बारे में, वो है change in physical state. Student, कई बार CHEMICAL REACTION ऐसी भी होती हैं जिनके रिजल्टेंट रिएक्टेंट की फिजिकल स्टेट कुछ और है और प्रोडक्ट की फिजिकल स्टेट कुछ और बन जाएगी। तो ये हमारे पास जैसे कि एग्जांपल है H two plus O two that will give you H two O. Clear है? अगर हाइड्रोजन गैस है, ऑक्सीजन गैस है और वाटर लिक्विड है, तो ये हमारे पास एग्जाम्पल हो गया चेंज इन फिजिकल स्टेट का। Is this clear? हम एक और एग्जाम्पल ले लेते हैं। हाइड्रोजन है, सल्फर है। स्टूडेंट, सल्फर हाइड्रोजन गैस है, सल्फर सॉलिड है, ये हमारे पास डाई हाइड्रोजन सल्फाइड की फॉर्मेशन करेंगे और ये भी एक गैसियस फिजिकल स्टेट ही है। Is this clear? समझ में आ रही है बात आप लोगों को? ओके, अगर आप लोगों को ये बात समझ में आ गई है चेंज इन फिजिकल स्टेट की, तो स्टूडेंट यही वो सारी कैरेक्टरिस्टिक हैं जो एक CHEMICAL REACTION शो करता है। समझ में आ गई? चलो, लेकिन अब मुझे एक बात बताओ, मेरा एक छोटा सा डाउट है स्टूडेंट कि वाटर जो है, वाटर जो है यहां पर लिक्विड भी हो सकता है और गैस भी हो सकता है, है ना। रूम टेम्परेचर पे वाटर वेपर भी हो सकता है और लिक्विड भी हो सकता है, या रूम टेम्परेचर की बात ना करो जनरली, है ना। अर्थ पे वाटर तीनों फिजिकल स्टेट में मिलता है, सॉलिड, लिक्विड और गैस। यहां पर लिक्विड भी हो सकता है और गैस भी हो सकता है। क्या बनेगा?
क्या प्रोडक्ट बनेगा? पहली बात तो ये कि इस रिप्रेजेंटेशन के लिए क्या हम इस रिप्रेजेंटेशन को और मॉडिफाई कर सकते हैं? बिल्कुल मॉडिफाई कर सकते हैं, क्योंकि हाइड्रोजन और ऑक्सीजन गैस को आपस में रिएक्शन करने के लिए इलेक्ट्रिक स्पार्क की जरूरत होती है। स्टूडेंट, अगर इलेक्ट्रिक स्पार्क आप दे रहे हो, इसका मतलब हीट एनर्जी आपने दी है, ठीक है, तो ये गैस की फॉर्म में भी तो हो सकता है ना, बिल्कुल हो सकता है, लेकिन यहां पर फर्क आ रहा है निकलने वाली एनर्जी का। स्टूडेंट, यहां पर फर्क आ रहा है निकलने वाली हीट और एनर्जी का। अगर निकलने वाली हीट एनर्जी 575 किलो जूल है तो वाटर H2O जो है ये लिक्विड फेज में होगा, और अगर यहाँ पर निकलने वाली हीट 443 किलो जूल की फॉर्म में है तो बनने वाला वाटर जो है वो गैसियस फेज में होगा। तो हम ये डिस्कस कर रहे हैं कि रिएक्शन के रिजल्टेंट निकलने वाली हीट भी एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। Is this clear? अगर इस रिएक्शन में हीट 575 किलो जूल लिबरेट हो रही है, इसका मतलब वाटर मॉलिक्यूल ने खुद के पास एनर्जी कम रखी है तो वो लिक्विड फेज में है। अगर रिजल्टेंट 443 किलो जूल की एनर्जी नहीं, मतलब कम एनर्जी रिलीज की है, मतलब ज्यादा एनर्जी वाटर मॉलिक्यूल के पास ही रह गई, तो वो वेपर फेज में ही रह जाएगा। समझ में आ गई बात? तो स्टूडेंट, ये था हमारी आज की क्लास का कंटेंट, जिसमें हमने बात करी केमिकल इक्वेशन के बारे में, उसको और इंफॉर्मेटिव बनाने के बारे में, CHEMICAL REACTION के बारे में और CHEMICAL REACTION की क्या-क्या कैरेक्टरिस्टिक हो सकती है। आज की क्लास के लिए इतना ही स्टूडेंट, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Till then, thank you so much.